ओम नमः शिवाय दोस्तों, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। भारत में एक ऐसी नदी है जिसे शापित कहा जाता है। वैसे तो हमारे देश में नदियों को माँ कहा जाता है। त्योहारों पर नदियों की पूजा भी की जाती है। इस नदी को लेकर लोगों में इतना डर है कि नदी के पानी को छूने से भी डरते हैं। लोगों का मानना है कि नदी के पानी को छूना अशुभ माना जाता है। नदी का नाम karmnasha nadi है। यह उत्तर प्रदेश राज्य में है। नदी उत्तर प्रदेश और बिहार में बहती है, लेकिन इसका ज़्यादातर हिस्सा यूपी में आता है। यूपी में यह सोनभद्र, चंदौली, वाराणसी और गाजीपुर में बहती है और बक्सर के पास पहुंचकर गंगा में मिल जाती है। नदी का नाम दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, कर्म और नासा। अगर इसका शाब्दिक अर्थ निकाला जाए तो इसका अर्थ काम नष्ट करने वाली या बिगाड़ने वाली नदी निकलता है। लोगों की भी इस नदी को लेकर कुछ ऐसी ही सोच है। लोग मानते हैं कि karmnasha nadi का पानी छूने से काम बिगड़ जाते हैं। लोगों का मानना है कि इसके पानी को छूने लेने से अच्छे कर्म भी समाप्त हो जाते हैं। इसी वजह से लोग इसके पानी को छूने से भी डरते हैं। karmnasha nadi के स्थापित होने के पीछे एक पौराणिक कथा बताई जाती है। कहा जाता है कि राजा हरिश्चंद्र के पिता सत्यव्रत ने एक बार अपने guru vashishth से शरीर के साथ स्वर्ग में जाने की इच्छा जाहिर की थी। उनकी इस इच्छा को पूरा करने से गुरु ने इनकार कर दिया था। फिर raja satyavrat ने गुरु विश्वामित्र से यही आग्रह किया। विश्वामित्र को वशिष्ठ से अधिक मान्यता थी, इस वजह से उन्होंने अपने तप बल से सत्यव्रत को सशरीर स्वर्ग में भेज दिया। इसे देखकर इंद्रदेव को गुस्सा आ गया। उन्होंने राजा का सिर नीचे की ओर करके धरती पर भेज दिया। इसके बाद विश्वामित्र ने अपने तप से राजा को स्वर्ग और धरती के बीच रोक दिया। इसके बाद देवताओं से युद्ध किया। raja satyavrat आसमान में उल्टे लटके हुए थे, जिससे उनके मुंह से लार टपकने लगी। लार के गिरने से नदी बन गई। फिर guru vashishth ने raja satyavrat को चांडाल होने का श्राप दे दिया। अब लोगों का मानना है कि लार से नदी बनने और राजा को मिले श्राप की वजह से नदी शापित है।